आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि परम्यूटेशंस और कॉम्बिनेशंस क्या होते हैं। परम्यूटेशंस और कॉम्बिनेशंस दोनों ही सिलेक्शन है ऑब्जेक्ट्स के, लेकिन Permutation ऐसा सिलेक्शन है जिस सिलेक्शन में ऑर्डर मैटर करता है और Combination ऐसा सिलेक्शन है जिसमें ऑर्डर मैटर नहीं करता। तो permutation can be defined as selection of objects where the order of selection matters and combination can be defined as selection of objects where the order of selection does not matter. दोनों को समझने के लिए हम एग्जाम्पल्स ले लेते हैं। तो सबसे पहले Permutation का एग्जाम्पल सपोज करते हैं कि हमें तीन डिजिट्स दिए हुए हैं वन, टू और थ्री, और हमें इन्हीं को यूज़ करके टू डिजिट नंबर्स बनाने हैं। तो इनको यूज़ करके कितने ऐसे नंबर्स बन सकते हैं, मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। ट्वेल्व बन सकता है, थर्टीन बन सकता है, twenty one, twenty three, thirty one and thirty two. अब अगर हम यहाँ देखें तो ट्वेल्व और ट्वेंटी वन ये दोनों में सेम डिजिट्स यूज़ हो रहे हैं, लेकिन ऑर्डर की वजह से दोनों की वैल्यूज़ अलग अलग हैं। यहाँ पे वन पहले आ रहा है, टू बाद में आ रहा है, और यहाँ पे टू पहले आ रहा है, वन बाद में आ रहा है। तो ऑर्डर ऑफ सिलेक्शन की वजह से वैल्यू चेंज हो गई, तो ये दोनों अलग अलग वैल्यूज़ हैं, दोनों अलग अलग नंबर्स हैं। उसी तरीके से थर्टीन और थर्टी वन ये दोनों डिफरेंट वैल्यूज़ हैं, ट्वेंटी थ्री और थर्टी टू ये दोनों भी डिफरेंट वैल्यूज़ हैं। तो वन, टू और थ्री को यूज़ करके अगर हमें दो दो डिजिट्स को सिलेक्ट करना है तो हम ऐसे छः पॉसिबल सिलेक्शंस लिख सकते हैं। उसी तरीके से अब हम एक एग्जाम्पल Combination का भी ले लेते हैं। सपोज करते हैं कि हमें तीन लोग दिए हुए हैं, एमी, बॉब और रॉय, और हमें कहा गया कि दो लोगों की टीम बनाइए। तो हम कितनी टीम्स बना सकते हैं ऐसे? तो हम एमी और बॉब की एक टीम बना सकते हैं, या फिर कहे बॉब और एमी की एक टीम बना सकते हैं। तो देखिए ये दोनों टीम्स अलग अलग नहीं है, ये दोनों एक ही टीम है। तो हम चाहे एमी और बॉब की टीम बोले या बॉब और एमी की टीम बोले, तो ये ऐसा सिलेक्शन है जहाँ पे ऑर्डर मैटर नहीं कर रहा। लेकिन यहाँ पे जब हम सिलेक्ट कर रहे थे वन टू और टू वन को, तो यहाँ पे ऑर्डर मैटर कर रहा था। ट्वेल्व एक अलग नंबर है, ट्वेंटी वन एक अलग नंबर है। तो इसके लिए ये Permutation है जहाँ पे ऑर्डर मैटर कर रहा है, और ये Combination है जहाँ पे ऑर्डर मैटर नहीं कर रहा। उसी तरीके से जो सेकेंड टीम हम बना सकते हैं वो एमी और रॉय की बना सकते हैं, या फिर हम कहें रॉय और एमी की बना सकते हैं, और थर्ड टीम बॉब और रॉय की बना सकते हैं, या फिर रॉय और बॉब की बना सकते हैं। तो यहाँ पे भी हमारे पास छः पॉसिबिलिटीज़ हैं, लेकिन ये और ये दोनों अलग अलग नहीं है, ये दोनों सेम ही है। उसी तरीके से ये टीम और ये टीम ये दोनों भी सेम है, और लास्ट की जो दो टीम्स हैं ये दोनों भी सेम ही है। तो यहाँ पे एक्चुअल में छः पॉसिबिलिटीज़ नहीं है, तीन ही पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो Combination वो सिलेक्शन है जहाँ पे ऑर्डर मैटर नहीं करता। एक और एग्जाम्पल हम ले लेते हैं Permutation और Combination को समझने के लिए। ये क्रिकेट का एग्जाम्पल है, तो क्रिकेट फैंस काफ़ी अच्छे से इसको रिलेट कर पाएंगे। तो सपोज़ करते हैं कि एक मैच हमारे पास I P L की है और एक वर्ल्ड कप की है। तो I P L की जो मैच है वो सबसे पहली है एम आई वर्सेस डी डी, या फिर हम कहें डी डी वर्सेस एम आई।
तो अब अगर हम इन दोनों मैचेस को देखें तो इन दोनों मैचेस में वही दो टीम्स खेल रही है, लेकिन ये दोनों अलग अलग मैचेस है, एक ही मैच नहीं है। वो इसलिए कि I P L का रूल आपको पता होगा कि M I versus D D जब लिखा हुआ होगा तो जिसका नाम पहले होता है मैच उसके होम ग्राउंड पे होती है। तो जो पहली मैच है M I versus D D, इसमें जो होम ग्राउंड होगा वो एम आई का होगा, और जो सेकंड मैच है D D versus M I, ये एक अलग मैच है। क्यों? क्योंकि D D versus M I में ये जो मैच होगी ये डी डी के होम ग्राउंड पे होगी, क्योंकि पहला नाम डी डी का है। तो M I versus D D और डी डी वर्सेस एम आई ये दो अलग अलग मैचेस हैं, क्योंकि ऑर्डर चेंज करने की वजह से वेन्यू चेंज हो रहा है। तो ये एक Permutation का एग्जाम्पल है। उसी तरीके से अगर हम वर्ल्ड कप की एक मैच कंसीडर करें, सपोज करते हैं इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया एक मैच है, तो हम चाहे इसे इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया लिखे या ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया लिखे, ये दोनों अलग अलग मैचेस नहीं है, ये दोनों एक ही मैच होगी। ऑर्डर चेंज करने की वजह से वेन्यू चेंज नहीं होगा। तो ये ऐसा सिलेक्शन है जहाँ पे ऑर्डर मैटर नहीं कर रहा। तो ये Combination का एक एग्जाम्पल है। हम Permutation और Combination को आसानी से समझने के लिए ऐसा भी कह सकते हैं कि Permutation सिलेक्शन और फिर अरेंजमेंट है और Combination सिर्फ सिलेक्शन है। तो आज के लिए बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में।